नमस्कार आप सभी का हमारे पेबल्स के किचन में स्वागत है आज हम गवार फल्ली की सबजी बनाने जा रहे हैं गवार फल्ली की सबजी बहुत स्वादिश बनती है और बहुत फाइबर होता है उसमें गवार की सबजी खाने से बहुत nutrients मिलते हैं तो चलिए देखते हैं गवार की सबजी कैसे बनाई जाती है गवार की सबजी बनाने के लिए हमें चाहिए एक बड़े बॉल में गवार, बारी कटा हुआ टमाटर, प्यास, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, हरी धनिया, नमक अनस्वाद अनुसार, लाल मिर्च का पाउडर, बारी कटा हुआ हरी मिर्च और गरम मसाला और पकाने के लिए तेल चलिए देखते हैं गवार फली की सबजी कैसे बनानी है गवार की सबजी बनाने के लिए एक कड़ाई लीजे जब कड़ाई गरम हो जाए उसमें हम तेल डालेंगे तीन से चार चमर्च तेल डालें तेल गरम होने के बाद इसमें गवार फली डालें इसको अच्छे से भून लीजिए लगभग 1-2 मिनिट तक भूनना है अब इसमें कटी हुई प्याज डालना है कटा हुआ टमाटर डालना है और कटी हुई हरी मिर्च अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेजे, अब इसमें हम जीरा पाउडर डालेंगे, लगबग 1 चमउच, धनिया पाउडर एक चमउच, एक चमउच हल्दी पाउडर, एक चमउच लाल मिर्च पाॉडर, स्वाद अनुसार नमक, और एक चमच गरम मसाले का पाउडर अब हम इसको ढखके 7-8 मिनिट तक पकाएंगे देखे 7-8 मिनिट तक पकाने के बाद आप देखिए सबजी तयार है अब हम इसको गार्निश करेंगे या सजाएंगे हरी धनिया से यह हमारा तयार है गवार की सबजी तो दोस्तों आपने देखा गवार फल्ली की सबजी बनाना बहुत आसान है आप इसे जरूर बनाएए इस सबजी में बहुत फाइबर होता है बहुत विटामिन्स होते हैं आप जरूर बनाके देखिए और अपने परिवार जनों को जरूर खिलाएए आपका फीडबैक आपके कमेंट बॉक्स में हमें जरूर भेजे अगर आपको इस गवार की सबजी पसंद आई है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए बाई फार नाओ